हेलो एवरीवन, यूर वाचिंग दे इशार स्वर्ड और वेल्कॉम बाक टू दे चानल, लेस्ट के स्टाटिग विडियो आज की विडियो में हम बनाएंगे एक स्पेशल चाय, विंटर के लिए ये स्पेशल चाय होगी, ये चाय स्पेशल क्यूं है क्योंकि इसमें हम कोई भी टी लीफ नहीं यूज करें हैं, चाय पत्ती नहीं यूज करें हैं पर फिर भी ये चाय बहुत टेस्टी बनेगी, जरूर आप इस चाय को एक बर ट्राइ करना आप अपने मर्जी से क्वाटिटी ले सकते हो, अगर कम बना रहे हो चाय तो कम ले लीजीए जदा बना रहे हैं तो जदा ले लीजिए अच्छे से क्रेश कर लेंगे थोड़ा सा आप इसे मोटा मोटा रखेगा जादा बरीक पाउडर नहीं करना है उसके बाद मैं पैन में ले रही हूँ एक कप दूद अप जितने कप चाय बना रहे हैं उतने कप दूद ले लीजिए आप बॉल आने के लिए गैस पे रखतेंगे जब तक दूद में बॉल आता है तब तक हम इसमें जिंजर को ग्रेट करके डाल देते हैं जिंजर का आप चाहु तो कृष करके भी डाल सकते हो गैस की फ्लेम लो पर ही लखें और लो पर ही इसे बॉइल आने चाई बहुत यमी बनती है एक बाद जरूर ट्राइ करना आपको लगेगा ही नहीं कि आपने बिना चाई पत्ती के ये चाई पी है एक बाद जरूर ठ्राइ करना अच्छे से जिंजर डालने के बाद हम इसमें जो हमने क्रश किये हुए थे सभी मसाले वो डाल द अगरा मेरे चानल पर पहली बार आयो तो चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और हो सके तो फ्रेंड्स और फैमली के साथ शेर भी करना मैं ब्यूटी कुकिंग फैशन के रिलेटीड डियावाइस के रिलेटीड वीडियो डालती रहती हूं जब चाय में एक फॉयल जाएगा दैन उसके बाद मैं डा रही हूं जगरी पाउडर वान टेबल स्पून आप चाहो तो यहां पर शूगर डालना चाहते हो तो शूगर भी डाल लेओ पर जगरी जो है वह हेल्दी ऑप्शन है इसलिए मैं जगरी डाल रही हूं परसनली मुझे जगरी वाली चाय ज़्यादा टेस्टी लगती है इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे एक वाल आने देंगे एंड हमारी यमी सी टी रेडी है इसे स्ट्रेंड कीजिए और गर्मा गरम चाय पीजिए बिना चाय पती के आपको लगेगा ही नहीं कि यह चाय नहीं है बहुत टेस्टी और बहुत सकते हैं कि आप और कौन-कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं तब तक के लिए बबाए नमस्ते और से यू नेक्स्ट वीडियो